इस तरह का जो सैंड पेपर होता है या रेगमाल होता है मीडियम साइज के करीब आपको लेना है और फिर जहां पर ये स्क्रैच आई हुए हैं वहां पर आपको ऐसे सर्कुलर मोशन में ऐसे दोनों का अंतर आप किलिए देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर विफोर और आफ्ट का पहले इसकी हालत कैसी थी और अब इसकी हालत कैसी है